पप वहां पन सकता है अगर अलग लड़ते हैं तो व भी सिरदर्थ होगा हां वो हर तरफ से जैसे तरफ पलॉचम को चला रहा है। तमिलाडू पर पक्ष में बोलते हैं कभी बिपक्ष में बोलते हैं मनिस ऐसे कश्य पईसे पत्रकार के समर्थन में जा दाते हैं वही चीज हम उधारन देंगे न कभी उनके पक्ष में चले जाते हैं कभी बिरोध में कभी महागटवंदन के पक्ष में बोलते हैं कभी बिरोध में बोलते हैं, कभी तिवचित ज्यादेव के साथ खड़े काते हैं, कभी उनके बिरोध में जाते हैं, आखिर ऐसा क्यों करते हैं, कभी किसी मुद्धा पर कुछ बोलते हैं, और उसी मुद्धा पर फिर पलट जाते हैं, आखिर क्यों, ऐसी राजनेतिक आप क् सुलजा हुआ वीचार आप अच्छे नेता थे गिंती था आपका कि नहीं नीट्रल बोलते हैं तो फिर ये दोरी बात आप सब चीज के बाप जूद आप ये दोरी नीती क्यों अपना है बिहार में बवाल मचा हुआ है तमिल नाडू को ले करके और तमिल नाडू को ले करके जो जो भवा फैलाएं हैं उन पर कारवाई हुई है और उसमें एक नाम आता है पपू यादब बिहार में गर्दनी वाग में वह घर धर नास्तर पर बैठते हैं तमिल नाडू को मामला पर ले करके उससे पहले ही तेस्वी यादव ने ये किलियर कर दिया था कि तमिल तमिले और ये कहा जा रहा था कि तमिल नाडू के मामले को लेकर प्रभावित होई थी पर पता नहीं पपू यादव आज कल क्या कर रहे हैं आज हम उसी मसले पर बात करेंगे पपू यादव की राजनेतिक भविस की समाजिक भविस तो उनकी बहुत अच्छी है सडख पर राजनेतिक भविस क्या होगा उनको क्या कहेंगे समाजिक आपने सही का समाजिक भविस उनका सही है सभी बैक्ति को मदद करते हैं हर जगा मदद करते हैं बढ़ चरकर हिस्ता लेते हैं इसमें लेकिन हमें भी असर्ज लगता है कि पपू भाई आकिर ऐसा क्यों करते हैं आपका सुल्जा हुआ विचार आप अच्छे नेता थे गिंती था आपका कि नहीं नीट्रल बोलते हैं तो फिर ये दोहरी बात आप सब चीज के बाप जूद आप दोहरी नीती क्यों अपना हैं एक रास्ते पर चलिए सचाई के आप सचाई के रास्ते पर चल रहते हैं भट एध्या वर्ण लादू निए हैं ना कभी उनके साथ खड़े जाते हैं बियोक現れ विरोद में जाते हैं, आखीर ऐसा क्यों आपकी राजसवासांसाद पतनी कॉंग्रेस में है, आप अपना पार्टी चला रहे हैं, पहले तो यही अंतर है कि दोनों पती पतनी एक जगन रहते हुए दो पार्टी में हैं, आप तो कॉंग्रेस में समलित होने की बात था, समाहि लेकिन जैसे कॉंग्रेस की नीती साप नहीं है उसी तरह पपु भाई का नीती हमको अब लग रहा है कि डूलमिन नीटी में चल रहे हैं चल रहे हैं पता नहीं अच्छा भविस्ट में पपु यादव को बीजेपी के साथ जाना चाहिए कि नहीं यह तो जाएंगे की नहीं जाएंगे नहीं यह भी हम जानते हैं भविस्ट में वह जाएंगे बीजेपी के साथ नहीं लेकिन बीजेपी के लिए काम कर देते हैं कैसे काम कर देते हैं जाने आन जाने वह बीजेपी को मदद कर देते हैं चुनाओ के समय अपना उमिद्वार उ लड़िये ना खुल कर लड़िये प्लॉट पर उमिद्वार खड़ा कर देने से नहीं होता है उमिद्वार के पीट पर तैनात रहना होगा लडाई लड़ना होगा जो आप नहीं लड़ पाते हैं लेकिन आप जो राजनितिक अस्तर पर नीती असपष्ट नहीं करते हैं कभी कुछ कभी कुछ यह बयान में अंतर क्यों हम यह जानना चाहते हैं कि आपके बयान में अंतर क्यों होता है कि राजनितिक भविश कैसे बचेगा किस पाटी के साथ जाएंगे कि किस गठबंधन के साथ जाएंगे तो इंके लिए वह कॉंग्रेस के साथ ही जादेतर दिखते हैं कॉंग्रेस के पक्ष में भले महा गटबंदन के खिलाब बोलते हैं लेकिन कॉंग्रेस के पक्ष में बोलते हैं यह हम जानते हैं अची तरह तो अब उनके लिए है कि या तो कॉंग्रेस में मर्ज करें या अपना प्रस्नल पाटी चला रहे है उसी को बाज़पा में आप गटबंधन कर लिजेगा तो क्या मिल जाएगा दो चाटों सीट मिल जाएगा ये हो सब्सक्राइगा नहीं मिलेगा तो मां गटबंधन पस्ताएगा मां गटबंधन जो भीव से चल रहा है वो भीव खतम है मां गटबंधन में जितने नेता है इनके सलाकार कौन है सलाकार ऐसे ऐसे लोग हैं कि उल्टे सला देते हैं गलत आपको बोट चाहिए पिछड़ा दली तादिवासी का अलप संक्यक का करते हम इसके हम दर्द हैं अब राज सवा किसको बेशते हैं अभी जो टिकट बटबारा हुआ कि अती पिछड़ा को दिये या पिछड़ा को दिये एकको खो ख Deputy को फिक को लड़ाय antholi जदियू उर टिय है यह सब ड कोया च्वड़ा को चौटender के हम दर्द हैं और दलीतों के हम दर्द हैं केmışन के हम दर्द हैं यह ना बंद कीजिये अगर अलग लड़ते हैं तो वह भी सिर्दर्द होगा और हर तरफ से महा कटबंदन को ही डामेज पहुचाएंगे उसको जरा सभी डामेज नहीं है इसलिए कि जो भाजपा का बोटर है वह बोटर उसका सिप्ट उसको यह क्या डेमेज कर सकता है तो यह क्या डेमेज कर लेंगे जो भाजपा को फाइदा होगा की नहीं हमको तो नजर में फाइदा हलका सा है कुछ बोट जो इनका पिछड़ा दलित का है वह जाएंगे उनके साथ जो प्रस्नल है लेकिन जो बोट भाजपा का है वह बोट इनको आएगा की नहीं एक कहना मुस्किल है जैसे एंडिये में थे नितीजी कहां दिया उसका बोट इनको मिला इनका बोट मिल गया उनका बोट का मिला वह बोट कर गया उदर चिराग पास्मान में यह लेकिन समझ रहे तब ना इननेताओं को समझ नहीं है तो पपू यादव की राजनितिक भविस्ट पर बात कर रहे थे पर कई सवाल खड़ा करें कई लोग कि ऐसे से लोग से पपू यादव की राजनितिक भविस्ट पर चर्चा करना कितनी जायज है जायज इसलिए है कि चचा काफी उम्र हो चुके हैं राजनितिक भविस्ट पर बात्चित आपको हमारे यह कैसा लगा पर्तिकरिया केमेट बोक्स में जरूर बने रहे जानताओं यह स्थितिक को देखे हैं कि कैसे पपू यादव की राजनितिक उदाई हुई और किस तरह से बिहार में राजनितिक कर रहे हैं बहराल बात्चित आपको हमारे यह कैसा लगा पर्तिकरिया केमेट बोक्स में जरूर बने रहे जानताओं यह स्थितिक के साथ बहुत बहुत धन्यबाद